दोस्तो आज चंदरियान 3 को लेकर इसरों की तरफ से चंदरियान 3 के लेंडिंग का समय बताया गया है फिलाल चंदरियान 3 पर दुनिया भर के देशों की नजरे ठिकी हुई है आज से ठीक एक महीना पहले यानी की 14 जुलाई को चंदरियान 3 को लॉंच किया गया था और आज हमारे चंद्रियान 3 ने एक और पढ़ाव को पार कर लिया है आज सुबे 11 बज कर 50 मिनट पर चंद्रियान 3 ने चोथी ओर्बिट में परवेश कर लिया है इससे पहले तीन बार चंद्रियान 3 अपनी ओर्बिट को बदल चुका है और आज हमारे चंद्रियान 3 की चंद्रमा की सतह से दूरी महज 150 किलोमिटर ही रह गई है इसरों की तरफ से जानकारी देते हुए बताये गया है कि अगले ओप्रेशन को 16 अगस्त को अंजाम दिया जाएगा इस मिशन के दोरान चंद्रियान 3 के थ्रस्टर को फायर करकर चंद्रियान 3 को अगली ओर्बिट में परवेश करा दिया जाएगा जहां से चंद्रियान 3 की दूरी 100 किलोमिटर चंद्रमा की सतह से रह जाएगी 17 अगस्त को भी एक और मिशन को अंजाम दिया जाएगा 17 अगस्त के मिशन के दोरान चंदरियान 3 के प्रोपल्शन मोड्यूल को टेंडर से अलग किया जाएगा और फिर 23 अगस्त को शाम 5 बज कर 30 मिनट पर हमारा लेंडर चांद की सतह पर लेंडिंग करेगा आपको बता दे कि 5 अगस्त को हमारा चंद्रियान 3 चंद्रमा की ओर्बिट में पहुचा था जिस दोरान चंद्रियान 3 की तरफ से कुछ फोटो भी क्लिक की गई थी और इन इमेज में साफ साफ चंद्रमा की सतय पर कई क्रेटर्स दिख रहे थे और इस मिशन की जानकारी देते हुए इसरो की तरफ से पताय गया था कि हमारे चंद्रियान 3 की तरफ से एक मैसिज पोस्ट किया गया है जिसमें चंद्रियान 3 की तरफ से कहा गया था कि मुझे चंद्रियान 3 मैसूस हो रही है और अब जानते हैं कि चंद्रियान 3 मिशन है क्य इस मिशन के दोरान इसरो चांद की दक्षिन धुरू उपर लेंडिंग करेगा इस मिशन को हमारे व्याग्यानिकों की तरफ से इसलिए किया जा रहा है क्योंकि हमारे व्याग्यानिकों का मानना है की चांद हमारी प्रत्वी से तूट कर बना है लेकिन मानव गतिविद्यों क की वज़े से यह इतिहास मिर्चुका है लेकिन चांद पर यह इतिहास पूरी तरीके से शुरक्षित है हमारे व्यज्ञानिक चांद की study करकर यह जानने की कोशिश करना चाहते हैं कि पर उत्पत्ति हुई कैसे है लेकिन अब सवाल यह भी आता है कि इस mission का हमें क्या फायदा होगा इस मिशन के दोरान इस रोध दुनिया भर के देशों को ये दिखाना चाहता है कि हमारे पास भी चांद पर सोफ्ट लेंडिंग करने की कैपिबिलिटी मोजूद है और अगर भारत की सफल लेंडिंग हो जाती है तो भारत दुनिया का एसा चोथा देश बन जाएगा जिसने चांद पर सोफ्ट लेंडिंग की हो आपको क्या लगता है कि 23 अगस्त को क्या हमारा चंद्रियान 3 सक्सेसफुली लेंड हो पाएगा हाँ या फिर ना इस बात का अंसर आप कमेंट बोक्स में दे सकते हैं ठेंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो हैव गूड डे